तो गुड़ मॉर्णिंग, नमस्कार, सस्रियकाल, वेलकम हैं दोस्तों आप सभी का, ठीक है, चलिए सुरू करने वाले हैं, आज हम लोग फाइनलसियल अकाउंटिंग का क्वेश्चन, तो फाइनलसियल अकाउंटिंग जो है किसी-किसी का समेश्टर, मतलब विकॉम पार्ट बताएंगे, तो दिखिए, यहाँ पर हम आपको वन माक्स वाले कोश्चन बताएंगे, तीन माक्स वाले कोश्चन बताएंगे, चार माक्स, पांच माक्स, दस माक्स, मतलब बहुत सारे कोश्चन है, आपको एक्जाम जैसा भी हो, बहुत सारे कोश्चन टच करने वाले हैं तो दोस्तों एक जाज बता दूँ इतना अगर आप question कर लिजेगा ना तो definitely आप exam में बहुत सारे question touch कर जाएंगे अगर आपका subject financial accounting है तो ठीक है तो हमारा पहरतला question है कि accounting standard are mandatory for तो इसका हिंदी क्या हो जाएगा कि लेखांकन मानक के लिए आदेश है तो किन के लिए आदेश है तो company इसका right answer हो जाएगा कंपणियों के लिए ठीक है आगे देख लितने है बी नंबर question तो यहाँ पर question नंबर बी में पुछा गया है क्या पुछा गया है पुछा गया है कि मजदूरी अधत है ठीक है अरे यार कान में चीटी काट दिया है बोस हाँ मजदूरी अधत है तो कैसा अधत है wages तो इसका right answer क्या हो जाएगा इसका हो जाएगा आपका personal account ठीक है personal account व्यक्तिकत खाता यह हो जाएगा थी नंबर question देख लेते हैं ठीक है अभी लेखन हेतू किया जाता है तो क्राय वही का अपयोग किसके अभी लेखन में किया जाता है यहां पे right answer क्या हो जाएगा माल के समस्त क्रायों में उधार के क्रायों में तो right answer हो जाएगा B number all credit purchase ठीक है all credit purchase आगे देख लेते हैं तो हमारा question number next है इसमें पुछा गया है जब तलपट mail नहीं खाता तो कौन सा खाता खोला जाता है इंगलेस में है कि when trial balance is not matched which account is opened तो right answer क्या हो जाएगा उस time पे कौन सा खाता खोला जाता है तो उस time पे आपका suspense खाता खोला जाता है option 20 का right answer हो जाएगा suspense account ठीक है next देख लेते हैं तो हमारा question number 5 है इसमें पुछा गया है कि किराया किराया क्राय अधिनियम है किराया क्राय अधिनियम है मतलब कब बना है तो higher purchasing act जो बना 1972 में बना option से इसका right answer हो जाएगा 1972 ठीक है आगे देख लेते हैं next question है question number 6 इसमें पुछा गया है कि farm के समापन पर पूझी खाते बंद किये जाते हैं तो पुझी खाते बंद किये जाते हैं right answer किया हो जाएगा sense से bank खाते से तो right answer हो जाएगा option number B bank खाते से बंद किये जाते हैं ठीक है by bank account आगे देख लेते हैं question number 7 इसमें पुछा गया है कि एक नवासूली लगु कारियरासी को अस्तागित के जाता है right answer क्या हो जाएगा lab hani खाता option 2 है बैपार खाता option 3 है आर्थिक balance sheet आर्थिक चिठ्ठा और option 4 है आपका क्या हो जाएगा जी नवासूल लगु कारियर को अस्तांतर्यत क्या जाता है तो अंसो के निर्गमन दोस्तों इसका आंसर खोज लिजी आप ठीक है बागी जहां तक मुझे लगता है इसका आंसर होना चाहिए ला भानी खाता ठीक है आगे देख लेते हैं कि निर्गमन के लिए वैद्ध्यानिक या कानूनी वैइं हो जाएगा पुंजिगात वैइं या क्या हो जाएगा तो राइट अंसर क्या हो जाएगा इसका capital expenditure revenue expenditure अंसों के निर्गामन के लिए वैद्धानिक है तो right answer हो जाएगा जहां तो मेरा अनुमान लग रहा है मतलब क्या बता हूं एक दो question जो है ना इसी तरह से confusion कर देते हैं तो revenue loss या capital expenditure loss पुझी गत्वे आई दोस्तों इसका answer मुझे लग रहा है capital expenditure वाकि आप लोग देख लिजिएगा ठीक है यह दोनों question देख लिजिएगा उन्जी गत्वे capital expenditure अब देखिए आपके जोगर power marks वाले question आएंगे चार marks वाले तो किस types आएंगे ठीक है यहाँ पर देखिए question है रोज नामचा का प्रारूप देजिए तथा रोज नामचा लिखने के नियमों की विचना करें इंग्लिस में है कि give the form of आपका general and discuss the rule of generalizing ठीक है general analyzing आगे देख लेते हैं तो यहाँ पर question number two है कि bank समाधान विवरन क्या है वाट इज बैंक रिको यह क्या जरी reconciliation statement तो देखिए मैं first time पड़ रहा हूं ऐसे वाट क्योंकि मैंने तो शुरू सही आर्ट किया था और बाकी आप लोग के काने पर ही मैं वीडियो अप्लोड कर रहा हूं ठीक है तो देख लिजेगा question next question है यहाँ पर टू नंबर परिवासा साइथ पुंजीगत व्याय और आइगत व्याय के बीज अंतर असपश्ट करें ठीक है 300 रुपई का माल विक्री किया गया पर इसका लेखा क्राइब बाई में कर लिया गया ठीक है अब बी नंबर है यहाँ पर बोलना है कि असुदियों के लिए जनरल प्रविष्टी कीजिए ठीक है पास दर रेक्टिफाई इसिंग जनरल एंट्रिस फोर दर फॉलविंग एरर तो एरर यहाँ पर आपको डिटक्ट करना है यहाँ पर देख लीजे बी नंबर में बोला गया है कि 350 रुपई दिने से मिले पर इन्हें रमेश के खाते में क्रेडिट किया गया आगे देख नंबर में है कि 250 रुपई का माल एक ग्राहक के यहाँ से वापस आया पर इसके लिए कोई प्रविष्ट नहीं की गई यह धपी इसे रहतियों में सामिल कर लिया गया ठेक है डी नंबर है कि 324 का माल मोहन से क्राई किया गया क्राई पर विक्री पुस्तक में लिख दिया ग गया एप नंबर है करे पुस्तक का योग 230 कम लगाये गया जी नंबर है विक्री पुस्तक का योग 10 रुपई कम किया गया एच नंबर है करे पुस्तक के योग 200 से अधिक लगाये गया ठीक है नेक्स्ट आपका फोड नंबर कोश्चिन इसमें पुछा गया है कि प्राप्त यह आपका entry के question है तो यहाँ पर देख लिजिए आप लोग ठीक है उसके बाद six number question आता है इसमें पुछा गया है कि जब माल किस्त भूगतान पद्दती पर बेचा जाता है ठीक है what accounting record is made in the book of the buyer and the seller ठीक है seven number question देखिए तो यहाँ पर आपका entry के question है eight number पर पुछा गया है कि Garner बनाम मर्रे का नियम क्या है स्थिर परिवर्तन सील पूंजी पधती में यह कैसे लागू किया दाता है ठीक है what is Garner versus Murray rule how is applied under fixed and यहाँ पे है कि fluctuating capital system देखिए दोस्तों मैं first time ऐसे ऐसे वर्ट पड़ रहा हूं तो definitely मुझे पढ़ने में थोड़ा सा hesitate होगा एंड इसी को है कि लेखांकन सिद्धान के अर्थ का वर्णन कीजिए उनके आवश्यक लक्षन कौन-कौन से है तो यह question number 9 है ठीक है मिट गया है describe the meaning of accounting principle what are the essential features अब देखते हैं तो यहाँ पे हो गया यह financial accounting question अब आपको कुछ other मतलब दूसरे टाइप से question मिलेंगे जो कि यहाँ पे आपके one marks वाले नहीं होंगे यहाँ पे क्या वल सब्जेक्टिव होंगे ठीक है अब देख लेते हैं कुछ other questions तो इतना question अगर आप कर लेते हैं तो definitely आपके exam में बहुत सारे question भीड़ जाएंग अगला है द्वीप रिष्टी परणाली क्या है यानि कि what is double entry system next है आर्थिक चिट्टा क्या होता है यानि कि what is balance sheet इसको अगर आप नहीं बनाएंगे तो अगला question आ सकता है कि विभाईयर साखों के उद्देश्यों को बताइए describe the object of departmental account तिन नमबर है कि परिष्टो कमिशन क्या है यहाँ पर आपके total question है चार प्रश्णों के उत्तर देने 9 अंकों के question है और इसका answer आपको 200 सब्दों में करना है अब देखिए यहाँ पर question है कि लेखा लेखों के परकार तथा लेखांकन के नियम लिखे write the type and accounting rule of accounts अथवा में दिया गया है और में कि हरास के आयोजन के चार कारणों को बताइए इंगलिस में है कि estate for cause of providing क्या है depreciation ठीक है next है आपका पांच नंबर की साखा लेखे यहाँ बिभाग यह लेखे में अंतर बताईए distinguish between branch account and departmental account और में बताया गया है कि संचिप टिपनी लिखिए पहला है आपका अधिकार सुल्क इंगलिस में royalty वो जिसको बोलते है रोयल्टी गाड़ी को अगरा का भी कटता है जब रोड में पार होते हैं बालू अगर अलाया जाता है फिर मिरित क्राया मिरित क्राया मतलब कि death rent और तिसरा है आपका लगू कारियरासी यानि कि short working ठेक है अब देखे छे नमबर में भी आपका entry system आ गया और आपके exam में भी definitely इसी टाइप के entry system भी आएंगे ठेक है तो यहाँ पर बोला गया है कि 31 मार्स 2021 को समाप्त हुए वर्स के लिए तेनाली क्लब रोतक का प्राप्ति और भूगतान खाता बनाएं ठीक है अब देखे आपका इसी टाइप से आएगा question and next question है अथवा में कि ब्याज सहीत एवं ब्याज रहीत क्रई विक्रई क्या है what is come interest and test purchase and sales ठीक है next है आपका अंतिम खाते बनाने के लाभू का वड़न करें इंग्लिस में है कि explain the advantage of preparing final account next देखिए तो यहाँ पर आपका है कि manual accounting and computer create accounting system में अंतर बताई है manual accounting मतलब हाथ से क्या गया accounting और computer create मतलब जानते ही है computer से क्या गया accounting तो difference between manual accounting and computerized accounting ठीक है c number में देखिए तो c number में आपको यहाँ पे जो है 25 marks वाले question है sorry यहाँ पे हाँ सभी दोनों प्रशनों के उतर दीजिए परतिक प्रशन जो है यहाँ पे लेकिन मैं बता दूंगा कितने marks में किसका answer करना है इतना में किजिए तो आपका exam definitely question छूट जाएंगे क्योंकि लिखने की speed अगर आपके इतनी नहीं है तो definitely question छूटेंगे 8 number question देखिए यहाँ पे आपको जो है entry करना होगा तो यह एक लंबा चोड़ा question हमारा यहाँ पे बन जाता है और आपके दो तीन question आएंगे इस type से बड़े बड़े ठीक है अगला है हरास लगाने की बिभिन पदतियों को समझाईए यह उनके गुन दोस्त तथा उपयोगिता का उलिक करें इंगलिस में बोलेंगे कि discuss the various method of changing depreciation and assert the merit and demerits and utility of each of them ठीक है कि Garner बनाम मर्रे नियम पर एक निम्मद लिखे डेफिनेटल यह question जो है लगभग हर बार पुछा जाता है किसी भी इनिवर्सिटी में पढ़ाई करते हैं कोई मतलब नहीं है हर बार पुछा ही जाता है यह question गार्नर बनाम मर्रे के नियम पर एक निम्मद लिखे राइड एनसे ओन दा रूल गार्नर वर्सिस मुर्रे ठेक है आगे है टेली ए आर पी नाइन में विविन परकार की accounting feature को असपस्ट केजिए ठेक है अब देख लेते हैं तो यहां पर टोटल आपकी question complete होते हैं तो दोस् और no doubt कि आपकी exam में question touch ने करेंगे touch करेंगे सबको अब ready केसे करना है अपने book से 50-50 word परतेक question पे अगर हो सेगे तो लिख लीजिए और उतना time नहीं तो कम से कम आपको जो है सबकी एक सासरी निगा से यह सबकी question के answer पढ़ लेना है ठेक है and समय है तो आप परतेक पे छोट video को description में मिल जाएगा अगर आपको कोई दोस्त रखा हो तो भेज दीजिएगा उनको उनके भी help हो जाएगी ठेक है वीडियो को और अगर आप ग्रिशन कर रहे है यह एम कॉम कर रहे है या फिर बीकॉम कर रहे है तो आपको यह चैनल बहुत ज्यादा support करेगा क्योंकि यह आप पर जो है especially graduation and post graduation selected content upload के जाते हैं ठेक है thank you मिलते हैं यह वीडियो में बाब बाई अच्छे से इजाम दीजिए पेज भाड़ दीजिए गों ठेक है